Dear Students, चलिए स्टार्ट करते हैं कलास 10th के लिए सब्जेक्ट साइन्स को पढ़ना जैसा कि आप जानते हैं 10th कलास में जो हभी हम लोग साइन्स को पढ़ रहे हैं उसमें अमल और चार लवन को डिसकस कर रहे थे पिछले कलास में हम लोग प्रेश्ण उत्तर को पढ़ा था चलिए आज एक नए टॉपिक्स को पढ़ते हैं तो टॉपिक्स दिया जाए साधारन नमक साधारन नमक साधारन नमक क्या है ये कैसे निकाला जाता है ये कैसे प्राप्त किया जाता है इसको समझने के लिए सबसे पहले कुछ arrow देकर लिख लिया जाए points first arrow देकर लिखा जाए सधारन नमक का उत्पादन समुद्री जल से होता है समुद्री जल से होता है first arrow में देखे हैं कि सधारन नमक जो हम लोग खाते हैं घरों में इस्तेमाल करते हैं वो कहां से निकाला जाता है तो समुद्र से निकाला जाता है आपको पता होना चाहिए कि समुद्र की जो पानी है वो खरा होता है आप सुने होंगे खरा और रहने का क्या वज़ा है क्योंकि समुद्र के पानी में NSCL पाया जाता है इसलिए समुद्र का पानी जो है खरा होता है और ये निकाला कैसे जाता है ये प्राप्त कैसे किया जाता है एक्चोली क्या होता है कि समुद्र का पानी जो होता है हम लोगों का ओ एने सिल तो उसमें होता ही होता है अब निकाला कैसे जाता है तो समुद्र के किनारे और जो लहर जाता है समुद्र का उसकी चारोर बांध बना दिये जाता है ऐसे करके ठीक है चारोर बना दिये जाता है और जैसे इस समुद्र में लहर उठता है तो समुद्र का पानी दूर तक उपर से उठ कर चला जाता है और जैसे ही उदर से आते टाइम जोकि धलान होता है ना समुदर तो गड़्ाम है और इस के उपर में ऐसा बांध बनाये गिए है छोटा छोटा अब जैसे ही इधर से लहर आया तो लहर पानी जो है उचल कर उपर उपर और बहुत दूर तक चला गया लेकिन जैसे ही उधर से आया तो बांध तक कुछ न कुछ वाटर जो है उधर ही रूख गया पानी उधर ही रूख गया और इतना हाड सनलाइट आता है सूर्ज का परकास आता है कि पानी जो है सोख लिया जाता है वास्पिक्रित हो जाता है और एने सील की मात्रा बच जाती है और ओ जो एने सील है फिर मसिनरी में जाता है रिफाइनिंग होने के लिए सुध होने के लिए फिर पैगिंग होता है और हम लोगों कहां आता है तो याद रखेगा सधार नम्म कहां से प्राप्त होता है समूदरी जल से ही very N.scl प्राप्त किया जाता है क्योंकि sodium queer एक तुरा का लवन हैं जिसको हम लोग नमक भी कहता है तो लिखा जया समूदरी जल से ही NCl प्राप्त किया जाता है ठीक है अब ये तो रहा हम लोगों का सधारन नमक अच्छा अब इसका जो कच्चा पदार्थ है सधारन नमक का जो फॉर्म है वो इसका इस्तेमाल हम लोग कहां कहां करते हैं ठीक है तो लिखा जाए उसके नीचे एरो देखर एरो देखर लिखेंगे सधारन नमक हमारे दैनिक उप्योग में सधारन नमक हमारे दैनिक उप्योग में कई कच्छे पदार्थों के रूप में किया जाता है अब जानते होंगे सधारन नमक को ही इस्तमाल हम लोग करते हैं खाने बनाने में खाने में है न लेकिन इसका उप्योग जो है कच्छे पदार्थों में कैसे करते हैं उसके नीचे पहला लिखा जाए उप्योग कहां कहां किस किस रूप में करते हैं तो पहला लिखेगा sodium hydroxide, sodium hydroxide, दूसरा लिखेंगे, दूसरा baking soda, baking soda, तिसरा लिखा जाए, वासिंग soda, वासिंग soda, और चौथा लिखा जाए, विरंजक चूरन, ठीक है, अब देखेगा, जो बात अभी हम लोग सिखे, क्या सिखे वई, कि जो सधारन नमक है, उस सधारन नमक का उपयोग जो हम लोग करते हैं, कच्चे पदार्थ के रूप में करते हैं, अब कच्चे पदार्थ कह जाने का मतलब है कि ये चार परकार, यानि कि ये चार टाइप्स में हम लोग सधारन नमक की तौर पर यूज करते हैं, पहला याद रखेगा, सोडियम हाइडरोकसाइड है, दूसरा याद रखेगा, बेकिंग सोडा है, तीसरा वासिंग सोडा है, और चौथा विरंजक टापिक्स करेंगे, फिल्हाल नोट में करके एक बात को लिखा जाया, नोट में लिखेंगे, लवन के रूप में, लवन के रूप में, निमनलिखित यौगिक परियूक्त किये जाते हैं, लवन के रूप में, निमनलिखित यौगिक परियूक्त किये जाते हैं, देखिए, हम आपको बताये थे, कि जब अमल और ज्छार अविकिरिया करते हैं, तो लवन और जल बनाते हैं, और उस लवन और जल को, कही लवन हम किसी को भी बोल रहे थे, जिसे पोटेसियम ट्रेट भी बनेगा ना, चाहें सोडियम कोल राइट, इस अब सब लवन की केटेगरीज में आते हैं, तो चली अब कौन कौन सा लवन की केटेगरीज में आता है, चली उसको हम लोग देखते हैं, तो लिखा जाओ, उसके नीचे पहला, इस अब लवन की केटेगरीज में आता है, दूसरा, जिंक सलफेट, जिंक सलफेट का जेडेन एसोफोर, तिसरा, कॉपर सलफेट, सीउ एसोफोर, फिर लिखेंगे चौथा, पुटेसियम सलफेट, के एसोफोर, तिसरा, एलमुनियम कुलराइड, एल, सी एल, थ्री, नेक्स्ट, छठा, फिर लिखा जाए, कॉपर सलफेट, जिंक सलफेट, कैलसियम सलफेट, सीए एसोफोर, एटीसी, याद रखेगा, ये सब सारे किस केटेगरीज में आता हैं, तो लवन की केटेगरीज में आता हैं, तो अब से हमको ये पता चल गया, कि लवन का फार्मुला सिर्फ एनेसीयल नहीं याद रखना है, इसके आलावे, जेडेनेसोफोर, सीएसोफोर, केसोफोर, एसोफोर, एस भी किस रूप में आते हैं, ठीक है, अब आपको याद होना चाहिए, कि सधारन लवन का जो पड़े हैं, कि जो लवन होगा, उसका पीएच मान साथ होगा, चलिए, इसके बारे में, लवन के बारे में एक और कुछ कहानी है, कि महात्मा गांधी ने डांडी यातरा किया था, दांडी मार्च भी जिसको कहते हैं, तो महात्मा गांधी ने डांडी मार्च क्यों किया थ तो दांडी मार्च का उद्देश से था कि जो समूदर से नमक प्राप्त किया जा रहा था उसका अंग्रिये जो लोग जो है अत्ती यूज कर रहे थे जादा से जादा इस्तेमाल कर रहे थे यहाँ तक कि उसको बरबाद भी कर रहे थे तो इसके बिरोध में महातमा गांधी एक यात्रा शुरू किया जिसको बूलते हैं डांडी मार्च दांडी यात्रा किया जिसको हम लोग कहते हैं कि जो महात्मा गांधी ने डांडी यात्रा किया वो किसके बचाओं में किया तो नमक को ज्यादा अती बरबादी के विरोध में किया ठीक है अंगरेजों ने इसका बहुत ही यह ज़्यादा बरबादी कर रहे थे और बहुत ज़्यादा हमारे यहां से नमक जो है अपने देशों में वो लोग ले जाया करते थे तो इसके विरोध में महातमा गांदी ने डांड़ी यात्रा किया था नमक को बचाने के लिए ठीक है चलिए तो यह जो सारे फूर भी बन जाएगा ना तब पर भी आपको कहना है कि लवन बना हलांकि लवन का मेन फार्मूला क्या होता है एने सियल या कोई नमक का फार्मूला पुछेगा तो इने सियल बताएंगे चलिए तो यह चार इंपोटेंट है हम लोगों का अब हम लोग पढ़ते हैं सोडि सोडियम हाइड्रोकसाइड लिखेंगे फर्स्ट हैरो सोडियम हाइड्रोकसाइड का अनुसुत्र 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 एन ए ओच है एन ए ओच है याद रखेगा सोडियम हाइड्रोकसाइड का अनुसुत्र अनुसुत्र का मने फार्मूला क्या है भई तो एन ए जी बिल्कुल याद रखेगा NaOH ठीक है अब NaOH बनता कैसे है अब सवाल उठेगा कि आप sodium hydroxide प्राप्त कैसे करेंगे ठीक है तो इसके लिए second arrow लिया जाए लिखेंगे सेकेंड एरो देखर जब sodium chloride के जलिये विलियन से विधूत प्रवाहित किया जाता है तो विधूत प्रवाहित किया जाता है तो NaOH प्राप्त होता है NaOH यानि कि sodium hydroxide प्राप्त होता है जिसे जिसे क्लोर चार अविकिरिया कहा जाता है जिसे क्लोर चार प्रकिरिया कहा जाता है अब देखें क्लोर चार प्रकिरिया क्या है तो sodium hydroxide का निर्मान याद रखेगा कि sodium hydroxide का निर्मान कैसे होता है अगर कोई पुछेगा तो याद रखेगा कि जब sodium chloride यानि कि NaCl के जलिये विलियन जलिये विलियन का मतलब कौन चीज़ जल रहेगा को में अगर विधूत धारा परवाहित करेंगे यानि कि यहां है विधूत तब जाकर हमको sodium hydroxide मिलेगा यानि कि NaOH और hydrogen और chlorine मिलेगा है H2 और Cl2 याद रखेगा अब इसको यह हम लोग कोई पुछेगा कि sodium hydroxide यानि कि NaOH कैसे प्राप्त किया जाता है तो आप लिखेंगे कि जब sodium chloride के जलिये विलियन यह जल है में विधूत परवाहित किया जाता है तो sodium hydroxide बनता है इसके साथ hydrogen और chlorine भी बनते हैं याद रखेगा जो chlorine बन गया ना इसी से नाम आया क्लोर और एने वेच क्या है तो एक प्रबल चार है याद रखेगा एने वेच क्या है एक चार है इसलिए इसको नाम दिया गया chlor चार परकिरिया जो अभी लिखे है तो जो लिखे है chlor चार परकिरिया उसके निचे ये समिकरन को दिखा देज apprent всегда слud और जहां तक बात है कि हम लोग संतुलित करके इस समिकरन को लिखते हैं, तो यहां भी दूसरे गुना कर दिया, यहां से भी दूसरे गुना कर दिया, तो यह संतुलित हो गया, तो कुल मिलाकर संतुलित समिकरन यहां पर कर देते हैं, तो क्लोर छार पर किरिया कहते हैं, उसक प्रवाहित करता है तो सोडियम हाइड्रोकसाइड हाइड्रोजन और कलोरिन बनता है ठीक है अब याद रखिएगा कि जब सोडियम हाइड्रोकसाइड प्राप्त किया जाता है जब इसका निर्मान होता है ना तो बिधूत धारा प्रवाहित करता है तो कैथोड पर जो बनता है hydrogen gas बनता है और एनोड पर बनता है chlorine यह सवाल अक्सर पुछा जाता है कि एन वेच यह निकि sodium hydroxide का जब निर्मान किया हो रहा होता है तब cathode पर क्या बनेगा तो cathode पर बनेगा hydrogen और एनोड पर बनेगा chlorine यह बिल्कुल आप याद रखेगा तो इस इस बात को लिखने के लिए उसके नीचे एरो देंगे लिखा जाए sodium hydroxide के निर्मान में sodium hydroxide के निर्मान में cathode पर cathode पर hydrogen gas तथा anode पर chlorine gas मुक्त होती है जी बिल्कुल याद रखेगा जब NaOH का निर्मान हो रहा होता है तो hydrogen जो निकल रहा है यह कहां निकलता है cathode पर cathode बुले तो plus cathode का मतलब होता है positive और chlorine कहां निकलता है तो negative पर यानि कि यह इसको anode कहते हैं तो cathode मने plus anode मने minus ठीक है तो यह बात अभी हम लोग sodium hydroxide में पढ़ रहेते हैं इसके बाद इसके निचे arrow दे कर लिखेंगे sodium hydroxide एक प्रबल चार है sodium hydroxide एक प्रबल चार है याद रखेगा sodium hydroxide जो है एक प्रबल चार है क्यों चार है कोई पुछेगा कि चार आके प्रबल का मतलब है बहुत सक्तिसाली चार है क्यों सक्तिसाली है भई तो इसका pH मान बिल्कुल 14 होता है और 7 से 14 वाला को हम लोग कहते हैं 6 और 14 है यानि कि इसका सबसे highest है तब इसलिए इसको हम लोग कहेंगे कि ये प्रबल 6 है तो याद रखेगा sodium hydroxide क्या है तो एक प्रबल 6 है क्योंकि इसका pH मान 14 होता है सबसे ज्यादा होता है ठीक है अब इससे related ए सवाल आता है कि sodium hydroxide का इस् इसके निचे arrow दे कर लिखेंगे sodium hydroxide का उप्योग कागज तथा वस्त रूधियोग कागज तथा वस्त रूधियोग और और साबून के निर्मान के लिए किया जाता है साबून के निर्मान के लिए किया जाता है जी है बिलकुल याद रखेगा कि sodium hydroxide का इस्तेमाल कहा कहा करते हैं तो साबून डिटरजेंट नली के साप करने वाला है निकि नली जो सफाई बिलीचिंग पाउडर विगरा इस्तेमाल करते हैं तो उसमें या वस्तरूध योग पीने वाला पानी को सुध करने में भी इसका इस्तेमाल करते हैं तो कोई तरह से इसका विरंजक चूर्ण तो ये सब सारे के हम लोग बारे में हम लोग topics वाज डिस्कस करेंगे और इससे सवाल भी आता है कि बेकिंग सोड़ा कैसे बनता इसका फर्मुला क्या है वासिंग सोड़ा क्या है विरंजक चूर्ण क्या है एक और हम लोग पढ़ेंगे P.O.P. P.O.P. मने Plaster of Paris तो इसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे ठीक है तो दोस्त आज के लिए इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद